नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग BIOLOGY के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे थे RRB NTPC और GROUP-D EXAMINATION के लिए। और देखिए अभी तक जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किया हुआ है GENERAL SCIENCE का, BIOLOGY के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो इसका जो है हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और इसके साथ में देखिए दोस्तों, आपको GENERAL SCIENCE के जितने भी PDF है आपके, जैसे कि आपका BIOLOGY हो गया, CHEMISTRY हो गया और साथ में आपका PHYSICS है, तो इन सभी का जो है हमने डिटेल में टॉपिक वाइज और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ में जो है पूरा कंप्लीट PDF नोट्स तैयार कर दिया है। तो आपको जो है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से जाकर PDF को बाय कर सकते हो। इसमें जो है आपको पूरे कंप्लीट थ्योरी आपको मिल जाएँगे। अगर आप लोग इतना कवर कर लेते हो ना, तो आपका देखिए GENERAL SCIENCE जो है काफ़ी अच्छा खासा तैयारी आपका हो जाएगा। और इसके साथ में देखिए दोस्तों, हमने जो है यहाँ पे एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है GENERAL SCIENCE का, जिसमें कि आपको PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY इन तीनों का जो है आपको इन डेप्थ यहाँ पे जो है कोर्स कंप्लीट आपका कराया जा रहा है। इसके अंदर में जितने भी थ्योरी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के हैं वो सारे तो हैं ही, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का भी काफ़ी अच्छे से डिस्कशन यहाँ पे कराया जा रहा है। तो आप लोग जो इसमें ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आप लोग जो है हमारा ऐप डाउनलोड कर ला SIRJEE CLASSES के नाम से, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और कोर्स देखिए केवल ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ही अवेलेबल है, जो हमने काफ़ी कम रखा हुआ है। और इसके साथ में देखिए आपको PDF भी साथ में मिल जाएगा, आपको जो है अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखिए जैसे ही आप लोग ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको जो है स्टोर सेक्शन में चले जाना है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद, और यहाँ से आपको GENERAL SCIENCE का कोर्स सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे ही आप लोग बाई करोगे तो आपको देखिए अपना कंटेंट सेक्शन में जाना है, यहाँ पे आपको सारे फोल्डर्स दिख जाएँगे GENERAL SCIENCE के, और आपको PDF फाइल्स का भी अलग फोल्डर यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप लोग जो है कंप्रिहेंसिव वे में एक जगह पे तैयारी अपना कर सकते हो। अगर आप लोग स्ट्रिक्ट हो एग्जामिनेशन के लिए तो, तो आप लोग GENERAL SCIENCE का प्रिपरेशन यहाँ से अपना कर सकते हो। इसमें जो है यहाँ पे सारे टॉपिक कवर कराए गए हैं जितने भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस पे। तो देखिए क्वेश्चन है आपका कि the energy which we get from the food is measured in, यानी कि जो एनर्जी हमें मिलती है फूड से तो उससे जो है मेजर करते हैं हम लोग, किसमें मेजर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ कैलोरी, केल्विन, फैट और एम्पियर्स। तो देखिए ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। जो एनर्जी हमें मिलती है अपने जो भोजन से, तो उसको जो है मेजर करते हैं हम लोग, कैलोरी में मेजर करते हैं हम लोग। और ये चीज़ कॉमन वर्ड आपने सुना भी होगा कि आपने कितना कैलोरी जो है बर्न किया एक्सरसाइज करके, तो यही चीज़ है आपका यहाँ पर। तो देखिए इससे रिलेटेड जो पॉइंट्स है आपके, तो उसको भी आपको समझना होगा। लेकिन उसके पहले एक और क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ जैसे दिया हुआ है the cheap source of energy is, तो एनर्जी का चीप सोर्स कौन सा होता है। तो यहाँ पे आपको देखिए दिया हुआ है फैट्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट या फिर मिनरल्स। तो देखिए इसमें से जो आपका दिया हुआ है, जैसे कि एनर्जी सोर्स की बात करते हैं तो वो होते हैं आपके कार्बोहाइड्रेट्स। तो कार्बोहाइड्रेट से जो है हमें एनर्जी मिलती है। तो इसके रिगार्डिंग जो हम लोग यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट देख लेते हैं हम लोग।
तो देखिए यहाँ पे आपने जो भी स्टडी किया, अभी आपने देखा था वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स या प्रोटीन फैट, ये सारे जो होता है ना, तो ये हमारे फूड के जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो उनका ये हिस्सा होता है। अब जैसे देखिए कोई भी एक ह्यूमन है, अगर उसको हेल्दी लाइफ जीना है तो उसके लिए जो है ये सारे डाइट में अवेलेबल होने चाहिए। मतलब कि जो सिक्स जो मेजर न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, जैसे कि आपका कार्बोहाइड्रेट हो गया, लिपिड्स हो गया, और जिसमें कि जो कार्बोहाइड्रेट है आपका, तो ये देखिए चीप सोर्स ऑफ एनर्जी का एक सोर्स होता है। मतलब एनर्जी जो मिलती है हमें तो वो कार्बोहाइड्रेट्स से ही मिलती है। और इसके एग्जाम्पल कौन कौन से होते हैं तो ये चीज़ हम लोग लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। और ये इनफैक्ट ये सारा चीज़ डिस्कस किया गया आपका लेक्चर्स में जो हमने कोर्स में कंप्लीट किया है आपका। और इसके साथ में देखिए यहाँ पे और भी जो न्यूट्रिएंट जो होते हैं, जो ज़रूरत होते हैं हमारे बॉडी के लिए, जिसमें कि आपका है लिपिड्स है, यानी कि फैट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गया, इसके अलावा आपका विटामिन्स हो गया, मिनरल्स है और वाटर है। तो ये जो है इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं, और जिसमें कि जो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट है तो इनको प्रोटेक्टिव फूड भी बोला जाता है। और इसमें इंपॉर्टेंट है आपका कार्बोहाइड्रेट, जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। यानी कि अगर आपको एनर्जी चाहिए तो आपको जो है कार्बोहाइड्रेट वाला फूड्स लेना होगा, और फैट्स चाहिए तो आपको लिपिड्स वाला जो फूड होता है ये आपको जो है एसेंशियल होते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स जो है फूड के लिए, फूड मतलब का एक फूड के कंपोनेंट होता है एक्चुअली में, ये सारे जो मिलते हैं डिफरेंट डिफरेंट जो आप फूड आइटम्स जो खाते हो तो उन सभी से आपको जो है ये सारे चीज़ प्राप्त होती है। तो एक हेल्दी डाइट में जो है आपका ये सारे कंपोनेंट प्रेजेंट होना चाहिए, ताकि जो है अगर कोई डिजीज़ हो, मतलब कोई डिजीज़ से अगर लड़ने की क्षमता अगर आपका बने तो वो फूड से ही बनेगा आपका। तो ये सारा चीज़ इंपॉर्टेंट आपका रहता है। और इन सभी चीज़ों को देखिए यहाँ पे जो आपका मेंशन किया गया था कि जो फूड जो हम लोग ऑब्टेन जो करते हैं हम लोग, जिससे हमें एनर्जी मिलती है, तो वो जो है आपका मेजर किया था कैलोरी में। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपका यहाँ पे मेंशन किया गया हुआ है। तो यही चीज़ यहाँ पे सेम आपका था कि जो एनर्जी हम मेजर करते हैं तो वो जो एनर्जी हमें मिलती है फूड से तो उसे मेजर करते हैं हम लोग कैलोरी में। और यहीं पे अगला आपका था कि चीप सोर्स ऑफ एनर्जी कौन सा होता है। तो एनर्जी की बात करते हैं तो इनमें से जो कार्बोहाइड्रेट है आपका, तो ये चीप सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। तो जिसमें भी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जैसे कि आपका वीट हो गया और राइस हो गया, तो उसमें कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होते हैं, तो वो एक चीप सोर्स ऑफ एनर्जी होता है जिससे हमें एनर्जी प्राप्त होती है। तो इसका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे कि which of the following combines with O2 in our body to provide the energy, यानी कि इनमें से जो है कौन कंबाइन करता है O2 के साथ में हमारे बॉडी के अंदर में, जो कि हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो देखिए इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा ग्लूकोज हो जाएगा, option two is the right answer. तो ग्लूकोज और साथ में जब ऑक्सीजन जब रिएक्ट करते हैं हमारे सेल्स के अंदर में, तो उनसे देखिए कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में जो है वाटर ये रिलीज होते हैं, मतलब कि और ये वाटर बनता है आपके, उसके साथ में एनर्जी का भी रिलीजेस होता है यहाँ पर आपका। और ये जो रिएक्शन जो हो रहा है ना, मतलब कि जो ग्लूकोज और ऑक्सीजन के बीच में, तो ये एरोबिक रेस्पिरेशन आपका होता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन जो आपका रहता है तो वो प्रेजेंस में होती है, यानी कि ऑक्सीजन की जो रिक्वायरमेंट रहती है यहाँ पर आपका, जो कि हमें प्राप्त होती है एयर से। तो यहाँ पे जो है आपका क्या हो रहा है, एनर्जी रिलीज हो रहा है इस रिएक्शन में, और ये जो है आपका क्या हो रहा है, हमारे बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो ये है आपका ग्लूकोज रिएक्शन करता है O2 के साथ में।
फिर अगला देखिए क्वेश्चन है आपका कि which of the following is not a form of a monosaccharide sugar. तो इनमें से कौन सा जो है मोनोसेचराइड शुगर का एक फॉर्म नहीं है। तो देखिए दोस्तों जो शुगर होते हैं आपके, मतलब जो, जो डिफरेंट फॉर्म्स जो शुगर होते हैं आपके, मतलब जो कार्बोहाइड्रेट्स है आपके, तो आपको वो समझना होगा। इसके बाद जो है आप लोग इसको इजीली कर सकते हो इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे देखिए जैसे हम कार्बोहाइड्रेट्स का हमने आपको ऑलरेडी बताया था कि ये जो है आपका एक इम्पोर्टेंट सोर्स होता है हमारे, मतलब एनर्जी प्रोवाइड, अपनी एनर्जी प्रोवाइड हमें करती है। तो उसमें देखिए जो कार्बोहाइड्रेट आपका क्या है कि एक बायोमोलिकुलर कंपाउंड आपका होता है और ये एक मेजर सोर्स होता है हमारे एनर्जी का। लगभग फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट जो एनर्जी मिलती है हमें, तो वो जो है हमें कार्बोहाइड्रेट से ही मिलती है। और कार्बोहाइड्रेट के एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें आपका स्टार्च हो गया, शुगर हो गया, ग्लूकोज हो गया, लैक्टोज हो गया। लैक्टोज देखिए ये जो है आपको मिल्क में ही मिलते हैं। और इसके साथ में जो मेन सोर्स होता है आपका कार्बोहाइड्रेट का, तो उसमें आपका वीट, राइस, पोटैटो और बनाना आपका हो गया। और देखिए जो डिफरेंट फॉर्म जो होते हैं कार्बोहाइड्रेट के, तो ये होते हैं आपके मोनोसेचराइड, डाइसेचराइड और पॉलीसेचराइड। तो मोनो है मतलब मोनो का मतलब सिंगल होता है, डाई का मतलब कि टू हो गया। तो इसको समझना काफ़ी आसान है। तो मोनोसेचराइड देखिए सिंपल फॉर्म होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स के, मतलब कि जिसमें एक जो है कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट रहेंगे। इसका एग्जाम्पल की बात करें मोनोसेचराइड का, तो आपका हो जाएगा ग्लैक्टोज हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा और फ्रक्टोज हो जाएगा। और फ्रक्टोज जो है तो ये सबसे स्वीटेस्ट शुगर भी आपका होता है ये। और वहीं पे डाइसेचराइड की बात करते हैं तो ये देखिए आपका जो है दो मोनोसेचराइड मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ रहता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग डाइसेचराइड। एग्जाम्पल की बात करें तो इसका आपका हो जाएगा सुक्रोज और माल्टोज हो जाएगा। और वहीं पे जो पॉलीसेचराइड आपका है तो ये जो है आपका नंबर ऑफ मोनोसेचराइड मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ रहता है। पॉली मतलब मैनी होता ही है आपका, तो आप लोग यहीं से आइडेंटिफाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे एग्जाम्पल आपसे पूछा जाता है कि पॉलीसेचराइड के एग्जाम्पल कौन कौन सा है, तो इसका आपका हो जाएगा स्टार्च, ग्लाइकोजन, सेलुलोज और चिटिन। तो ये एग्जाम्पल जो है इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये आपको याद रखना है। तो इसी से देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि कौन सा मोनोसेचराइड शुगर नहीं है, तो यहाँ पे देखिए ग्लैक्टोज, ग्लूकोज और माल्टोज, तो ये तीनों जो है आपने देखा था कि ये जो है कि आपके मोनोसेचराइड शुगर के ये फॉर्म तो आपके होते ही है, जैसे ग्लैक्टोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। लेकिन यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ था, एक आपका इसके अंदर में दिया हुआ है आपका दैट इज माल्टोज का। तो माल्टोज आपने यहाँ पे देखा था कि ये जो है ये डाइसेचराइड का ये फॉर्म आपका होता है, तो यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, मतलब कि ये जो है मोनोसेचराइड का फॉर्म ये नहीं है। तो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन फोर। तो आपको देखिए ये जितने भी एग्जाम्पल आपके दिए हुए मोनोसेचराइड, डाइसेचराइड और पॉलीसेचराइड का, तो वो आपको याद होना चाहिए। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे कि which of the following is a good source of vitamin A. तो यहाँ पे जो है विटामिन ए का सबसे अच्छा सोर्स कौन सा है, तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कैबेज, कैरेट, रेगुलर पोटैटो या फिर स्ट्रॉबेरी।
तो देखिए जो विटामिन ए है आपका, तो ये जो है जैसे विटामिन ए का डिफिशियंसीज होते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, और इसके चलते जो आपका मतलब डिफेक्ट होता है कि पर्सन को जो है वीक विजिबल वीक विजन होता है, यहाँ पर रात में जब चलेगा तो वो उसको दिखाई नहीं देता एक्चुअली में। तो विटामिन ई का जो है कमी के चलते ये होता है आपका। और विटामिन ई का जो केमिकल नेम उसको रेटिनॉल भी बोलते हैं या फिर नाइट ब्लाइंडनेस भी बोला जाता है इसे। तो ये सारा चीज़ जो है आपको याद रखना होगा। तो देखिए इसका गुड सोर्स की बात करते हैं, कहाँ से आपको जो है विटामिन ए मिलेगा, तो ये कैरेट जो है सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है इसका। तो ऑप्शन बी क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए है कि retinol is mainly related to, तो रेटिनॉल जो है ये किससे मेनली रिलेटेड है, तो ये देखिए विटामिन ए से आपका ये रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग विटामिन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आपके बनते हैं एग्जाम में, इनसे रिलेटेड जो डिफिशियंसी डिजीज जो होते हैं तो वो हम लोग देख लेते हैं, क्वेश्चन आपका इनसे बनता है। और ये सारा टॉपिक आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा और इसको हमने डिटेल में डिस्क्राइब किया हुआ है कोर्स में। तो यहाँ पे देखिए दिया जैसे विटामिन ए है आपका, इसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल, और इसके चलते जो डिफिशियंसी डिजीज जो होती है तो वो है आपका नाइट ब्लाइंडनेस। और इसका सोर्स की बात करें कि किसमें जो है आपको विटामिन ए ज़्यादा मिलेगा जो कंज्यूम करना चाहिए, तो जिससे कि विटामिन ए की कमी अगर है तो वो पूरी हो जाए, तो वो है आपका मिल्क है, एग है, पनीर है, ग्रीन वेजिटेबल्स हो गया, फिश लिवर हो गया, इसके अलावा लिवर ऑयल हो गया और कैरेट आपका हो गया, जो कि पूछा गया था आपका क्वेश्चन में। फिर अगला देखिए क्वेश्चन है आपका कि विटामिन सॉरी यहाँ पे जो अगला जो विटामिन है आपका विटामिन बी वन। देखिए बी के जो है बहुत सारे कॉम्प्लेक्स होते हैं इसके, जैसे B one, B two, B three, तो आपको जो है सभी को उसी तरीके से याद करना है। जैसे विटामिन बी वन है तो इसका केमिकल नेम होता है थायमीन, और इसके चलते जो डेफिशिएंसी डिजीज होते हैं तो वो है आपका बेरी बेरी। और इसके सोर्सेस कौन कौन सा है, मतलब जिससे कि आपको विटामिन बी वन मिले, तो ग्राउंडनट है, लीवर है, वेजिटेबल्स है, तो ये सारा कुछ आप लोग देख लेना यहाँ पे। फिर अगला देखिए विटामिन बी टू है, तो इसका देखिए जो केमिकल नेम होता है वो है रेबोफ्लेविन, और इसके चलते जो स्किन में जो है आपका क्रैकिंग अपीयरेंस आपको देखने को मिलते हैं अगर कमी अगर रहे विटामिन बी टू का तो। फिर अगला देखिए विटामिन बी थ्री है, इसका देखिए होता है केमिकल नेम नायासिन, और या फिर इसे नायामाइड भी बोला जाता है, नायासिनामाइड भी बोला जाता है, और इसके चलते जो डिफिशियंसी डिजीज होता है तो वह आपका पेलाग्रा। फिर अगला देखिए विटामिन बी फाइव है, इसका होता है पैंथोथेनिक एसिड, और डिजीज जो होता है इसके चलते कमी के चलते तो है बर्निंग फीट सिंड्रोम। तो आप लोग इन सभी को याद कर लेना अच्छे से, ये पूरा जो है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर अगला देखिए जो विटामिन बी सिक्स है, इसका केमिकल नेम होता है पायरिडॉक्सिन, और इसके चलते जो डिफिशियंसी डिजीज होता है तो वह आपका एनीमिया और या फिर स्किन डिजीज भी होते हैं। फिर विटामिन बी सेवन है, इसका देखिए केमिकल नेम होता है बायोटीन, और डिजीज जो होता है आपका तो पैरालिसिस हो सकता है या बॉडी एज आपका हो सकता है, हेयर फॉल भी होता है इसके कमी के चलते। फिर अगला विटामिन बी ट्वेल्व है, इसको देखिए बोलते हैं हम लोग सयानोकोबालामिन बोला जाता है या फिर कोबालामिन, तो इसमें जो है कोबाल्ट कंटेंट होता है, तो ये आपसे पूछा जाता है आपका, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे याद कर लेना।
और इसके चलते जो डिफिशियंसी डिजीज होता है तो वो है आपका एनीमिया। फिर अगला आपका है फोलिक एसिड है, जिसे कि विटामिन बी नाइन भी आपका या ये बोला था इसे, तो ये जो है आपका एनीमिया इसके चलते होता है। और टेरॉइल ग्लूटामिक बोला है इसका chemical name. Vitamin B C ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, इसका देखिए केमिकल नेम होता है एस्कॉर्बिक एसिड और डिजीज जो होता है इसके चलते तो है स्कर्वी। फिर अगला देखिए यहाँ पे सोर्स की बात करते हैं आपका विटामिन सी का, तो देखिए लेमन में आपका मिलता है, ऑरेंज में आपका रहता है, टोमेटो में भी, और जो सौर सब्सटेंस जो आपके रहते हैं तो उन सभी में विटामिन सी पाए जाते हैं। विटामिन डी का जो केमिकल नेम है इसका कैल्सिफेरॉल, और इसके चलते डिफिशियंसी डिजीज होता है तो वह है आपका रिकेट्स, जो कि मेनली चिल्ड्रन में ये होता है आपका। और विटामिन ई जो है इसका देखिए होता है टोकोफेरॉल, और रिंकल्स और स्केयर जो होते हैं आपके इसका डिफिशियंसी के चलते। फिर अगला विटामिन के, तो इसका देखिए होता है केमिकल नेम फाइलोक्विनोन, और इसके चलते जो डिफिशियंसी जो डिजीज होता है तो इसके चलते देखिए क्या होता है कि जैसे जो ब्लड क्लोटिंग होता है ना तो उसमें डिले होता है। अब आइए यहाँ पे हम लोग और भी क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन देखिए कि the richest source of vitamin D from food is, यानी कि जो विटामिन डी का सबसे जो रिचेस्ट सोर्स जो होता है आपका, जो हमें फूड से मिलती है, तो वो कौन सा होगा। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है cotton seed oil, olive oil या कॉड लिवर ऑयल या फिर सनफ्लावर ऑयल। तो इसका देखिए जो ऑप्शन सी आपका हो जाएगा कॉड लिवर ऑयल। तो ये आपको याद ही रखने होंगे। जो विटामिन डी का जो फूड से हमें मिलता है जो रिचेस्ट सोर्स है तो आपका कॉड लिवर ऑयल है। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि which vitamin among the following is crucial for blood clotting. तो इनमें से कौन सा विटामिन है कि जो क्रूशियल होता है ब्लड क्लोटिंग के लिए। तो हमने आपको अभी देखिए बताया था कि जो विटामिन के है, इस के जो है आपका, तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इसका लैकिंग के चलते जो है ब्लड क्लोटिंग आपका नहीं होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि which mineral helps in absorbing oxygen in the blood. तो इनमें से कौन सा मिनरल जो है ऑक्सीजन को ऐसे ऑब्जर्व करना, ऑब्जर्व करने की हेल्प करता है आपको ब्लड में। तो इसका देखिए आयरन आपका राइट आंसर इसका आपका हो जाएगा। तो ये सिंपली आपको याद ही रखने होंगे। और उसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है आपका, तो ये देखिए हमने लेक्चर्स में इसको समझाया हुआ है, आप लोग वहाँ से जाके इसको देख सकते हो। यहाँ पे पूरा डिस्क्राइब करना जो है आपका यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। फिर अगला देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पर पूछा गया था कि anemic condition is due to, तो एनेमिक कंडीशन जो है आपका, तो ये किसके चलते होती है। तो देखिए ये जो है आरबीसी की जब डिफिशियंसी जब हो जाती है ना, तो उसके चलते एनीमिया आपका हो जाता है। तो ये जो है आपका ऑप्शन बी राइट आंसर इसका हो जाएगा। और कॉन्सेप्ट के लिए आप लोग जो है उसमें देख सकते हो वीडियो में जो हमने समझाया वहाँ पे, आप लोग वहाँ पे इसका पूरा कंप्लीट थ्योरी देख सकते हो। इनफैक्ट जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके, तो ये सारा चीज़ जो है हमने डिस्क्राइब किया हुआ है, तो ये समझना आपके लिए ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि व्हाट इज द जीनोम. तो जीनोम क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए जीनोम के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। तो जीनोम जो है आपका, तो ये एक ऑर्गेनिजम्स का डीएनए का एक कंप्लीट सेट होता है और इसके अंदर में देखिए जीन्स भी होते हैं ये। तो बेसिकली जो जीनोम है आपका, देखिए हर एक जीनोम जो रहता है ना आपका, जितने भी जीनोम जो रहते हैं तो उसके अंदर में ये देखिए सारे इन्फॉर्मेशन रहते हैं। अब जैसे कोई ऑर्गेनिजम्स को अपना ग्रोथ को मेंटेन करना है, बिल्ड करना है, तो उसके अंदर में जो है सारे इन्फॉर्मेशन रहते हैं। और एक ह्यूमंस की यदि हम बात करते हैं तो अगर एक कॉपी जो रहता है ना पूरे जीनोम का, तो उसमें जो है लगभग तीन बिलियन से भी ज़्यादा डीएनए बेस प्रेजेंट रहते हैं, जो कि सेल्स में आपका प्रेजेंट रहते हैं न्यूक्लियस के अंदर में। तो यहाँ पे देखिए जीनोम आपको क्या हो जाएगा, तो ये जो है complete set of nuclear DNA होते हैं किसी भी ऑर्गेनिजम्स के अंदर में। तो डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बाकी देखिए इसका डेप्थ समझने के लिए जो है आप लोग या पीडीएफ में देख सकते हो इसका, या फिर जो है आप लोग कोर्स में आ सकते हो इनरोल करके, तो वहाँ पे आप लोग को पूरा कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिर अगला देखिए दिया हुआ क्वेश्चन कि in which of the following is DNA present. तो डीएनए जो है ये किसमें प्रेजेंट रहता है आपका, तो ये जो है जीन्स के अंदर में प्रेजेंट आपका रहता है डीएनए, और इसी से जो है कैरेक्टरिस्टिक डिसाइड किया जाता है कोई भी चाइल्ड का या ऑफस्प्रिंग जो होते हैं ये। तो क्या होगा, option A is the right answer है। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका हिंदी में दिया हुआ है, लेकिन इसको जो आपको इंग्लिश में हम बता देंगे यहाँ पर कि दिया हुआ है कि अनुवांशिक गुणों का वाहक कौन होता है, यानी कि जो है इनहेरिटेंस जो होता है ना, कोई भी इनहेरिट जो करता है तो उसका क्या कौन सा इनहेरिटेंस वो कौन सा वाहक होता है, कौन सा जो है पोर्शन है कि जो उसको कैरी करता है। तो यह है आपका डीएनए। डीएनए से ही जो है सारे चीज़ डिसाइड किए जाते हैं। तो आपके क्या होगा, ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा। तो thank you दोस्तों, हम लोग जो है इसी तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज आपका कराते चलेंगे, इससे जो है आपका रिवीजन भी होता चलेगा और यहाँ पे जो है आपको आइडिया भी मिलते जाएंगे क्वेश्चन जो आपके आए थे किस तरह के आए हुए थे। तो हम लोग देखिए इसी तरीके से BIOLOGY का आप अभी तो करा ही रहे हैं, आपका CHEMISTRY का और PHYSICS का भी आपका करा देंगे, और इसके साथ में जीके का भी जो टॉपिक्स है उसका भी हम आपका करा देंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।